तो इस वीडिवों हम बात करने वाले स्पीरिम में कैसा हम है जे रिफरेंस को इंप्लिमेंट कैसे करेंगे इसके बाद में जाने भी प्रैक्टिकल तो इसके लिए simpler सब्सक्राइग इना नौए बास एंप्रे आएंगे और अधर करेंगे हम त्थ करेंगे और हम कुझा हैं नेक्स बेसा का्टना है और इंदेने को सिंपली से तुम्न कर देना यह जो को हमारा प्यकेज नेम रखना है वह अमारा सिंपली यहां से फिनिस कर देंगे तो यह हमारा एक सिंपल मेवन का प्रोजेक्ट क्रेट हो जाएगा और यहां से देखिए हमारा पॉम.examl है जिसका फूल फॉर्म होता है प्रोजेक्ट, अबजेक्ट, मोडल और यहां से के अंदर हीम सारी डिपेंडेंसीज को एड करते हैं जो हमारे रिक्वाइड डिपेंडेंसीज होती है ओके तो इस डिपेंडेंसीज टैक को हम के अंदर टैक को एड करेंगे तो डिपेंडेंसीज लाएंगे कहां से यह हमने आलेटी प्रिवेस यूट्यों में बता रखा है तो चलिए इस वीडियो में आपको में बता आता हूं तो सिंप्ली यहां से अपने को आना है और यहां से मैं पेस्कों है हैं से सेक्डे हैं कैसे मतर में आतलेश इंग हैंको निलेटेक्स सवर्णी 10 इंद प्लिया चैप और यह के उनध प्लियों में क्वा इस अपने को वही वर्जन लेना जो हमने इस प्रिंग को आली थे थे बर्जन जो लिया था वो 5.3.29 था यह वाला बर्जन 5.3.29 यह वर्जन को ठाना है और यहां से इसकी dependencies को अपने को अगेन copy कर लेना है ओके और इस टेक में पेस्ट करेंगे और control shift apps को format करके save करेंगे यहां क्यों dependencies tag है इसके अंदर वो सारे required dependencies को यह download कर लेगा यहांस देखिए spring core and context कहा गया बाइद आपके case में अगर नहीं हो रहा है तो simply project पर आना है right click करना है right click करने बाद यहां आपको मेवेन दिखना है मेवेन पर आना है यहां पर update project पर simply click करना है और इसको चेक कर देना है force update of snapshot release and okay पर hit कर देना है तो यहां देखिए update maven project यह maven project को update कर देगा और required dependencies को इंटरनेट से download कर देना चाहिए इस दौरान आपका system जो है इंटरनेट से connected भी होना चाहिए तो हमने required dependencies को add कर दी है अब हमने SRC में Java package इसके फोड़र के अंदर आएंगे और यहां से comment.app है और इसके अंदर एक आलीट है रिख्वार्ट को रिक्वार्ट क्लास मिला है इसके अंदर सब्सक्राइब दो entity create करेंगे त्मिस class create करेंगे okay तो simply हमारे class पहला रहेगा student और इसको हम package मंदर रखेंगे model package के अंदर simply रखेंगे ओकी इस्टुडेंट हमारा होगा और student पास के का variable रहेगा फिल्ड प्राइवेट इंड आईटी हम ले लेंगे और प्राइवेट इस्ट्रिंग सिंपली हां समझे देंगे और स्ट्रिंग में नेम ले लेंगे और दूसरा एक हम जो लेना है वो class लेंगे वो address टाइप का ले लेंगे address और simply इसको address ले लेंगे okay यह हमारा होगा अब यह address class इसको define करना पड़ेगा okay तो simply हां से जहां पर rrs पर click कर ये okay और यहां से create class है इसको simply कर दीजे और इस class को create कर देगा और इस class पास भी हम यहां पर simply लेते हैं private और एक श्ट्रिंग ले लेते हैं और simply यहां पर pass कर लते हैं city private int और यहां पर हम pin ले लेते हैं यह हमने दूर variable इसके अंदर रखा आपकी रुक्वार्मिंग कम्सवर आप इसको variable को increase कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं ओके यहां से राइट क्लिक करते हैं और इसके corresponding getter setter को create करते हैं साब सब्सक्राइब और source पर आने के बाद simply यहां से हम लिखेंगे generate getter setter पर क्लिक कर देंगे और यहां select all कर देंगे जिससे क्या होगा सारा variable शेक्त हो जागा and corresponding getter setter अपने को यहां से मिल जाएगा यहां से अगेन student पर आएंगे और हाँ आएथ पर तोर्स पर आने और ग्षाए और copyright करेंगे एक सब्सक्राइब कर देंगे और हैं से yn winter कर देंगे इससंके scoring ए एड्रेस के लिए भी टूइस्ट्रिंग को जन्रेट करते हैं तो अगें हम आएंगे सूर्स पे सूर्स पे आने बाद सिंप्ली जन्रेट टूइस्ट्रिंग पर क्लिक कर देंगे यह जो चीजे दी हम चीज आचीव कर सकते हैं लेंबोग मैं आपको फ्यूचर में बताऊंगा अब यहाँ पर इन दोनों क्लास को स्प्रिंग को बताना है कि हम इन's details को स्थाया जरिए और और उस AM information के base पे spring क्या गाम करें इस class की object को create करेगा और create करने के बाद जो student class को भी address class की need है okay address class की reference यहां दिये ने तो इसको यहां पर address class के reference को कैसे इंजेक्ट करेगा यह भी हम इस वीडियो में देखेंगे इसी वीडियो को concept है reference type okay यहां से लग्छे करके किसमें कैसे इंजेक्ट करेगा यह भी में इस वीडियो में चानेंगे तो इस वासफी लिए right क्लिक करते है SRC में Java पे और यहाँ पे New पे आते हैं New पे आने पाद simply यहाँ पे Other पे आते हैं और Other प्राइने पर बिजर्ड में आए, Simply इस बिजर्ड में टइप करते है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसकी डिटेल हम कहांस निकालेंगे यह मैं आपको बताता हूं तो सिंप्री यहां पर यह स्प्रिंग यहां से स्प्रिंग लिखना है उसका डीडीडी लिख दीजिए डीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडी कोड नीचे आएंगे और नीचे आने को बाद यह वाला रिफ्रेंट इसके माना लेकर यह नीचे वाला सिंप्ली यह जो है इसको कॉंपी कर लेना है प्रोवाइट करते हैं यह सारी इंफॉरमेशन में यहाँ देते हैं और यहीं सी इंफॉरमेशन कैसे देंगे इसके बारे में बाता हूं तो सबसे पर इस बीन के अंदर एक tag होता है class तो इस class के अंदर आएंगे simply हम और class के इस student class कहां पर present है यह बताना परेगा तो इसको write student पर करिए और यहां पर copy qualified name को use करेंगे इसके help क्या होगा है package name dot class name basically हम पर हम प्रोडेक्ट कर रहे हैं तो देखिए हमारा क्या है com.app.smorl हमारा package है उस package के अंदर क्या है student हमारा class इसके information कि यह class यहां पर है और मैंने कहा कि spring जो इस object को create करेगा उसका नाम क्या रखना है मैंने कहा उसका नाम तो student रख दो कि जब भी मैं तुम्हें बोलो मुझे student चाहिए तो मुझे इसकी object हो तो वह value क्या है तो यहां पर देखिए student पास id है name है address है हम चाहते है कि इसकी value को वह set करेगा तो कैसे करेगा तो यहां पर simply का property हम simply लेंगे है आप आईडी और यहां पर हम simply इसी का अंदर value एजे tag यूज़ करते है value और id हम simply 12 देते हैं उसे self closing रखते है ओके इसी तरह समया ले value को पास करते है value हम simply यहां देते हैं और इसे self closing कर देते हैं अब यहां पर देखिए property हमारा क्या है address है इस student पास क्या address है और इसको क्या चाहिए एक bin ही एक self में अपने आप में एक object है अब इसकी information कैसे यहां पर inject कराएंगे यह interesting है तो simply यहां पर name में हमें simply as a address पास कर दि attribute as a tag कर सकते हैं तो अभी के लिए attribute लिए तो यहां पर simply लिखे रेफ और यहां पर लिखेंगे bin अब इसकी जो बीन होगा ना उस बीन की information यहां पर अपने को देना है ओके वो information देना है तो यहां पर क्या आते हैं इसके टॉप पर आते हैं और simply address कर जैसे इस तरह से student की information दिए उसी तरीके से अपने को address का भी information देना पर जिससे कि वो address का object यह create कर सके तो यहां पर एक bin ले लिया simply address class में आते हैं इसकी भी qualified name को copy करते हैं इस class करेंगे copy qualified name ले लेंगे और simply यहां जो हमारा यह class tag है ओके तो हम बताएंगे spring continue कि यहां पर हमारा address class available है ओके और यहां इसको bin के अंदर रखना ना कि पीन के बाहर रखना है तो यह हमारा होगे और इस तरह हम चाहते हैं कि इसका name क्या दे बीन जभी मश्य को मैं spring सगालू तो मैं किस name से में कहा है कि इसको address name रखना उसकी और इसकी पास भी कुछ variable है तो उसकी भी value हम set करते है property और हमारा पहला variable है city और यहां पर हम city एजे value पास करते हैं पटना ओके इसको भी self closing कर देते हैं और यहां प्रोपर्टी ले ले लेते हैं property महारा दूसरा है पीन और इसकी भी value हमने रहते हैं simply 1,2,3,4,5,6 दे देते हैं उसे भी self close कर देते हैं अब देखिए जो हमारा address class था इसके पास दो बेरेवल था और इसके पास क्या काम करेंगे यह जो object की address वाली ID है इसको यहां पर पास कर देंगे तो यहां क्या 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 करेगा उस bean को as a reference type यहां पर use कर लेगा ओके यह हमारा काम होगे ऐसे इस value को हम पास कर सकते हैं इसके value कैसे पास किया हमने separate एक bean crate के address लिए और उस bean की जो ID थे इस student bean के मैं उस ID को हमने simply पास कर दिये यह student का bean है इसकी ID में क्या क्या काम किया अब्यक्ट में इसकी reference वाली ID में पास कर दिया तो पहले इसकी object क्रेट करेगा जब यह देखा है ref bean कोई है जिसकी ID के address है तो उसको search करेगा और उसकी जो भी object को इसको इसको इंदर inject कर देग spring container internally हमें कुछ करने की जरुवतिन है बस simply यहाँ पर हमने information दे दिया यह देखे यहाँ पर इसके address हमारे पास है और इसकी जो बीन आपको लाना जिसकी address बीन हो उसकी object इसके लिए अंदर लाकर inject कर देना है यहाँ पर हमने यह information दे दिया अब यहाँ पर हमारा test class app है इसके main के अंदर simply आते हैं main के अंदर आते हैं और यहाँ पर लिख लें application context को use करते हैं और simply यहाँ पर लेते हैं context और equal to लेते हैं new class path xgml और double break के अंदर हम simply लिखेंगे app config app config करना अपने को .xgml यह हमने कर दिया है तो इससे क्या होगा कि यह यही जो है spring container application context से spring container है और यहाँ पर हम इसकी इंटरफेस है इसकी implementation class है class path xgml application context यह क्या हम काम करेगा इस particular configuration file को load करेगा और उसको read करेगा और जो भी information है उसके बेस पर वो object को create करके अपने को दे देगा अब हम इसको container context इसे पास एक method है get bean हम कहेंगे हमको यह बीन चाहिए और वहारा बीन का नेम क्या था देखिए हाँ पर app के अंदर आईएगा अपने को यह student वाली bean है यह अपने को चाहिए तो simply हाँ पर लिख डबल को रंदर student पास कर देंगे और यह किस type का है तो यह student type का है तो हम यहाँ पर simply लिख देंगे student .class तो यह क्या काम करेंगा इस student की object लेकर अपने को दे देगा तो simply हाँ देखिए system.out.println यूज़ करेंगे और यहाँ पर bean को पास करते हैं ओके right click करते हैं run as java पर simply hit करते हैं और यहाँ देखिए फूरी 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 अपने हमें जो value पास किया तो वो पूरे फूरे अपने को दे दिया I hope आपको यह समझ आएगो कि कैसे हैं spring में hazard relationship होता एक student पास यह कोई दूसरा class है तो उसकी reference को कैसे इस particular class के object में पास कर सकते है इस whole concept को इस video में हमने डिसकर्स करें आपके लिए एक task है कि आप एक दूसरा class create करिए उसमें भी आप hazard relationship को establish करिए और उसकी value को with the help of xml configuration से पास करिए और उसको implement करिए I hope आपको यह whole concept समझ आया होगा